Namaskar Doston, welcome back to PowerToq. जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि मारुति ने अपने सारे मॉडल्स पे प्राइस हाइक कर दी है। मैंने आपको पिछले वीडियो में अरीना के सारे मॉडल्स पे कितने परसेंट की क्या हाइक हुई मैंने आपको बताया है। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि नेक्सा से जो कार बेची जाती हैं उन मॉडल्स पे कितनी हाइक हुई है वेरिएंट वाइज। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम शुरू करते हैं इग्निस से। तो आपको इग्निस के सारे मॉडल्स पे पंद्रह हज़ार की फ्लैट जो है हाइक देखने को मिलेगी। मतलब कि जो आपको सिग्मा मॉडल पहले पाँच लाख दस हज़ार मिलता था, आपको पाँच लाख पच्चीस हज़ार मिलेगा। साथ साथ जो डेल्टा मॉडल आपको पाँच लाख इक्यासी हज़ार मिलता था, उसको पंद्रह हज़ार बढ़ा के पाँच लाख छियानवे हज़ार कर दिया गया है। और इग्निस का most value for money variant जो कि छः लाख बाईस हज़ार का जेटा होता था, उसको बढ़ा के छः लाख सैंतीस हज़ार कर दिया गया है। और top model Ignis petrol A M T alpha जो कि पहले आपको सात लाख सैंतालीस हज़ार मिलता था, वो अब सात लाख बासठ हज़ार का मिलेगा। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं जो हाइक है वो दो परसेंट से लेकर two point nine four percent तक वेरी करती है। आपको बेस वेरिएंट पे सबसे ज़्यादा हाइक उसके रेशियो में दिखेगी टू पॉइंट नाइन फोर परसेंट की। तो आप यहाँ स्क्रीन पर सारी कैलकुलेशन देख सकते हैं। अगर बात की जाए प्रीमियम सेगमेंट की हैचबैक बलेनो की, तो इस पर आपको पंद्रह हज़ार से लेकर इक्कीस हज़ार तक की हाइक मिलने वाली है। अगर परसेंटेज वाइज बात करें तो one point nine four percent से लेकर two point eight zero percent तक रेंज करता है ये। वैसे तो बलेनो का फेसलिफ्ट आने वाला है और मुझे लगता है कि उसका कितना ज़्यादा प्राइस होगा अगर इस बार पंद्रह हज़ार से इक्कीस हज़ार तक की हाइक पुराने वाले में ही कर दी गई है तो, लेकिन क्या कहा जाए। तो आपको बलेनो सिग्मा में पंद्रह हज़ार की हाइक देखने को मिलने वाली है, जो आपको पहले पाँच लाख निन्यानवे हज़ार मिलती थी, वो आपको छः लाख चौदह हज़ार मिलने वाली है। साथ साथ अगर अल्फ़ा ऑटोमेटिक पेट्रोल जो इसका टॉप वेरिएंट होता था, वो पहले आपको नौ लाख पैंतालीस हज़ार मिलता था, जो कि आपको बढ़ के इक्कीस हज़ार नौ लाख छाछठ हज़ार का मिलने वाला है। सबसे कम hike one point nine four percent की करी गई है हाइब्रिड वाले वेरिएंट में, जो कि आपको डेल्टा में मिलता था, उस पर one point nine four percent की हाइक यानी कि पंद्रह हज़ार की हाइक करी गई है, जो पहले आपको सात लाख पचहत्तर हज़ार की मिलती थी, अब आपको सात लाख नब्बे हज़ार की मिलने वाली है। अब मेरे ख्याल से इसका डेल्टा वेरिएंट पहले सबसे ज़्यादा बिकता था, जो पहले छः लाख छियासी हज़ार का था, उसको बढ़ा के सात लाख एक हज़ार कर दिया गया। इस पर आपको पंद्रह हज़ार की हाइक मिली है। अगर हम बात करें Ciaz की, तो Ciaz के भी सारे वेरिएंट्स पे आपको हाइक देखने को मिलेगी, जो कि रेंज करती है चार हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये तक। अगर हम परसेंटेज में बात करें तो ये range zero point three six percent से लेकर one point seven two percent तक है। बेस वेरिएंट पे आपको जो है पंद्रह हज़ार की हाइक देखने को मिलेगी और जेटा हाइब्रिड और जो है फिर ऑटोमेटिक जेटा पे आपको सबसे कम चार हज़ार रुपये की हाइक देखने को मिलने वाली है। और आप अगर वेरिएंट की बात करें तो सिग्मा जो पहले आपको आठ लाख बहत्तर हज़ार का मिलता था, वो आठ लाख सत्तासी हज़ार का मिलने वाला है। साथ साथ टॉप मॉडल जो कि अल्फा ऑटोमेटिक है, पहले आपको ग्यारह लाख इकहत्तर हज़ार का मिलता था, जो कि अब आपको ग्यारह लाख छियासी हज़ार रुपये का मिलने वाला है। सारी कैलकुलेशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर बात की जाए एसक्रॉस की, तो उसके दो मॉडल्स हैं, दो वेरिएंट्स जेटा और अल्फा को छोड़ के आपको सब पे दस हज़ार रुपये से लेके इक्कीस हज़ार रुपये की हाइक दिखने वाली है। अगर परसेंटेज की बात की जाए तो ये परसेंट रेंज करता है पॉइंट नाइन वन परसेंट से लेके टू 2.44% तक, यानी कि जो सिग्मा वेरिएंट था जो आपको पहले आठ लाख उनसठ हज़ार मिलता था उसको इक्कीस हज़ार रुपये बढ़ा के अब आठ लाख अस्सी हज़ार रुपये का बेचा जाएगा, क्योंकि 2.44% की हाइक होती है। और अल्फा ऑटोमेटिक जो आपको पहले बारह लाख छप्पन हज़ार का पड़ता था वो बारह लाख सतहत्तर हज़ार का पड़ता था, इस पर भी आपको इक्कीस हज़ार रुपये की हाइक देखने को मिलने वाली है, जो कि 1.67% है। आपको डेल्टा पे सबसे कम हाइक यानी दस हज़ार रुपये की हाइक देखने को मिलती है, नौ लाख अस्सी हज़ार से इसका प्राइस बढ़ा के नौ लाख नब्बे हज़ार कर दिया गया है। बाकी सारी कैलकुलेशन आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आपको पहले से ही पता है कि एस क्रॉस का भी फेसलिफ्ट इस साल आने वाला है, जो आपको साल के सेकंड हाफ में मिल सकता है। अगर हम बात करें XL6 की तो उस पर आपको फ्लैट 16,000 का जो है हाइक सब वेरिएंट्स पे देखने को मिलता है, क्योंकि अगर परसेंटेज वाइज बात की जाए तो 1.35% से लेके 1.6% तक हाइक है ये। जो आपको पहले उसका जेटा पेट्रोल वेरिएंट था वो आपको पहले नौ लाख अट्ठानवे हज़ार पड़ता था, जो कि अब आपको दस लाख चौदह हज़ार पड़ने वाला है। उसका top model XL six alpha automatic petrol जो पहले आपको ग्यारह लाख छियासी हज़ार पड़ता था वो बारह लाख दो हज़ार का पड़ने वाला है। आप सारी कैलकुलेशन स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही कुछ था। आपको मैंने सारे वेरिएंट्स के जो प्राइस हाइक हैं मैंने आपको बता दिया है। और अगर आपके कोई क्वेश्चन तो उसको आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो उसको आप लाइक और शेयर करिएगा। साथ साथ अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ subscribe करिएगा। और अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप सीट बेल्ट पहनते हैं, साथ साथ आप ट्रैफिक नियमों का पालन करते हैं। Thank you so much for watching this video.